इतिहास के पन्नों में सुनहरे अक्षरों से लिखी जाएगी तेरी कहानी। कैसे प्रभु को सौंप दी तूने पूरी अपनी जिंदगानी। सच्चाई सफाई सादगी का नारा लगाकर भारत की बढ़ाई तूने शान। इस धरती को गुलिस्तां बनाया तू है शान हिंदुस्तान। कभी दुर्गा कभी शीतला बन वरदानों की वर्षा की। मातृ प्रेम लुटाया सब पर है रूहानी पालना की। तेरी शिक्षाओं की कुंजी ब्रह्मा वत्सों द्वारा पाई है। तेरी यादों को संजोकर एक नई माला बनाई है, एक नई माला बनाई है, एक नई माला बनाई है। Companion of God Dadi Janki.
रहनुमाई जिसकी परमात्मा ने की, खिदमत जिसने सारे संसार की की, मन जीत जगत जीत बन सबके दिलों पर किया करती राज, इकोनॉमी एकनामी का पढ़ाया करती पाठ, अमूल्य शिक्षाओं से पालना जिसने सभी की की, ऐसी थी हम सभी के जान की की Dadi Janki. नमस्कार, ओम शांति। विश्वव्याप्त प्रजापिता ब्रह्मा कुमारी ईश्वरीय विश्वविद्यालय की पूर्व मुख्य प्रशासिका आदरणीय राजयोगिनी ब्रह्मा कुमारी डॉक्टर Dadi Janki जी के जीवन पर आधारित इस television series companion of God Dadi Janki में आप सभी दर्शकों का हार्दिक स्वागत है। दोस्तों, जैसे हम सभी जानते हैं, Dadi Janki जी का पूरा ही जीवन अध्यात्म की प्रेरणा पुंज रहा है। वे सही मायने में एक नारी रत्न थी जिन्होंने अपने आत्मबल और परमात्मा में अटूट निश्चय से अनेक परिस्थितियां, समस्याएं तथा प्रकृति तक को अपने अधीन बना दिया। अपने दिव्य और भव्य जीवन के 104 वर्ष पूर्ण कर 27 मार्च को दादी जी ने स्वेच्छा से अपनी देह का त्याग किया। इस कार्यक्रम द्वारा हम प्रयास करेंगे कि Dadi Janki जी के जीवन से जुड़ी सभी बातों को आप सभी तक पहुंचाएं। इसके लिए हम आपको रूबरू कराएंगे कुछ ऐसे विशेष भाई-बहनों से जिन्होंने साक्षात दादी जी के अंग संग रहकर अनेकानेक अनुभव प्राप्त किए। ऐसे ही आज हमारे बीच में Dadi Janki जी के अनुपम और तेजस्वी व्यक्तित्व पर प्रकाश डालने के लिए उपस्थित हैं ब्रह्मा कुमारी हंसा बहन।
आप दादी जी के सदा साथ रहकर दादी जी का पूर्ण रीति ध्यान रखते थे। दादी जी के सभी प्रोग्राम्स बनाना, दादी जी के ईमेल्स का दादी जी से पूछकर जवाब देना, दादी जी को सारे विश्व में भ्रमण कराकर अनेक आत्माओं को आपने दादी जी के दिव्य दर्शन कराकर लाभान्वित किया। इस सब का श्रेय भी आपको ही जाता है। और हंसा बहन के द्वारा ही हम जानेंगे दादी जी के साथ के वो विशेष अनुभव जो उन्होंने उनके साथ रह कर के महसूस किया, फील किया। तो हंसा बहन का हम हार्दिक स्वागत करते हैं Companion of गॉड इस कार्यक्रम में। तो हंसा बहन, हम आज आपके जीवन के बारे में भी कुछ बातें जानना चाहेंगे।
Thank you.
तो सबसे पहला प्रश्न हमारा यही है कि आप कैसे इस Brahmakumaris संस्था के करीब आए, इसके संपर्क में कैसे आए, कब आपने ये इस ईश्वरीय ज्ञान को समझा?
Actually Dadi Janki 1974 में लंदन आई और उसके कई साल के बाद आ, मेरी मा, माता जी को ये ज्ञान प्राप्त हुआ, मेरी लौकिक माँ को।
हम्म। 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 हम्म।
और ऐसे इस रीति से प्राप्त हुआ क्योंकि मेरा लौकिक पिताजी ने शरीर छोड़ा था।
ओके।
हम सब बहुत छोटे थे तो वो काफ़ी डिप्रेस डिप्रेशन में रहती थी।
हम्म, हम्म। आपकी आयु कितनी रही होगी उस वक्त?
छोटे बच्चे थे, मीन्स 11-12 इयर्स ओल्ड।
ओके। हम्म।
तो काफ़ी डिप्रेशन में रहती थी और फिर ऐसे ही समय गुजारती थी कई साल।
अच्छा। हम्म।
फिर किसी ने उसको ये ज्ञान देना शुरू किया।
हम्म। हम्म।
आ, हम जब जहाँ रहते हैं
हाँ।
वहाँ दो गली के बाद आ, किसी के पास ये गीता पाठशाला थी, तो वहाँ कोई जाया करते थे और वो लोग देखते थे क्योंकि एरिया ही ऐसी थी तो एक दूसरों को जानते भी थे।
हम्म। हम्म। अच्छा। हम्म।
तो उन्होंने मेरी लौकिक माँ को ये ज्ञान दिया, तो वो जाने वहाँ जाती जाना शुरू किया।
हम्म। जाना शुरू किया। हम्म।
एक साल बीत गया, डेढ़ साल बीत गया, हम देखते थे उसमें परिवर्तन, जैसे वो खुश रहती थी, हंसती थी, मीन्स उसका सारा जो
हम्म। अच्छा। हम्म। हम्म।
बिहेवियरल चेंज होने लगा।
हाँ। हम्म। हम्म।
जैसे उसको कुछ, जैसे कोई बच्चे को कुछ खिलौना मिलता है तो इस रीति से उसको ये ज्ञान बहुत अच्छा लगा।
हम्म।
और फिर वहाँ जाया करती थी तो हम पूछते थे कि आप कहाँ जाते हैं, तो हम हमको तो पता है कि सत्संग में जाते हैं, तो हमने सोचा कि सत्संग माना क्या, जहाँ ढोल के बजाना, कथा पाठ आदि करना।
हम्म। <laughs> जी।
हम तो छोटे से तो इतना भक्ति में थे ही नहीं ना, हमको इनके बारे में जानकारी थी।
हाँ। हम्म।
तो इस रीति से फिर आ, एक दिन हमने डिसाइड किया कि उसके पीछे पीछे हम बच्चे थे तीन, मेरे भाई और मेरी बहन, तो हमने ऐसे ही सोचा कि चलो चले हम इनके पीछे पीछे जाए कि क्या करती है, कहाँ जाती है।
हम्म। अच्छा। हम्म। हम्म।
तो इस रीति से आ, उनको पता नहीं होने दिया, वो जाती थी घर से बाहर निकलती थी, तो हम फिर छिपके छिपके उसके पीछे जाते थे, उसको पता नहीं था।
हम्म। ओके।
तो एक गली पास हुआ, फिर हम छिप गए, फिर वो दूसरी गली में गई, फिर वहाँ हम गए, फिर देखा कि ये कहाँ घर में, किसी के घर में जाती है।
हम्म। हम्म। हाँ।
तो घर में जाती है, फिर हम जैसे नज़दीक से देखा तो वहाँ घरों के साथ गैरेजेस होती हैं जहाँ गाड़ियाँ पार्क करते हैं।
हाँ। हम्म।
तो इस रीति से वो वहाँ गैरेज में गई।
हम्म।
फिर हमने सोचा पता नहीं क्या यहाँ जूते भी बाहर थे।
हम्म।
फिर हम एक घंटे ऐसे इंतज़ार किया बाहर, ऐसे ही इधर उधर, जैसे हाँ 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 अंदर नहीं गए।
हम्म। आप अंदर नहीं गए, बाहर वेट किया। हम्म।
फिर हम देखते थे सारा पूरा हो जाए फिर हम थोड़ा अंदर देखने जाए।
हम्म। हम्म।
तो उसी समय जब क्लास, उस समय तो हमको पता नहीं था क्लास क्या है, योग क्या है, लेकिन जब लोग बाहर आना शुरू किया तब हम अंदर जा के देखे, देखा तो देखा तो लाल लाल लाइट थी, तो हमको अच्छा नहीं लगा।
हम्म। हम्म। हाँ। अच्छा। हम्म। हम्म। अच्छा।
क्यों हमने सोचा कि पता नहीं माँ को हिप्टो हिप्नोटाइज तो नहीं करते हैं या ऐसे दृष्टि दे के कुछ खिलाने के लिए कुछ देते थे।
ओ। हम्म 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 हम्म।
टोली ही थी लेकिन हमको कोई समझ में नहीं था।
जी जी। हम्म।
तो अंधेरे में ये कुछ खिलाने के लिए देते थे, तो हमको तो और ही सस्पिशियस, बच्चे और ही सस्पिशियस होते हैं, तो अच्छा नहीं लगा कि ये क्या करते होंगे यहाँ पर।
अच्छा। हम्म।
फिर सब चले गए। फिर जब लाइट खोली तो एक सामने एक कोई बुज़ुर्ग का फ़ोटो था, ब्रह्मा बाबा का था, लेकिन वो कौन है हमको पता नहीं।
अच्छा। जी।
हमने सोचा इनके जिनका घर है उनका ग्रैंडफादर होंगे।
हाँ।
तो इस रीति से हम देखा और फिर हमको तो अच्छा नहीं लगा। फिर उन्होंने ही बोला जो निमित्त थे, वो भी एल्डरली कपल था, निमित्त जो थे, तो हमको फिर बोला गया कि आप आना, हम थोड़ा समझाएंगे।
हम्म। हम्म। अच्छा।
लेकिन उसके बाद कभी हमने कोर्स नहीं किया, लेकिन जो सुनाते थे बहुत अच्छा लगता था।
हम्म। तो आप रोज जाते जाने लग गए थे फिर उसके बाद?
जैसे वैल्यूज़, नहीं नहीं, बहुत समय के बाद हमने बोला जाने दो इनको जहाँ जाती है, खुश तो है कम से कम।
हम्म। हम्म।
लेकिन हमको इतना वो नहीं था, लेकिन जो सुना आया थोड़ा बहुत तो अच्छा लगा कि अच्छे अच्छा है।
हाँ। तो आपको फिर निश्चय कब हुआ कि परमात्मा का ही ये ज्ञान है?
हम्म, बहुत साल के बाद, बहुत साल के बाद हम उनको जाने दिए, लेकिन वो क्योंकि वो खुश थी, उसको देख के हमको खुशी हुई।
और अच्छा। हम्म। अच्छा। हम्म।
तो इस रीति से फिर काफ़ी समय हो गया।
हम्म।
फिर आ, हमको बोला करते थे कि आप आओ, तो हम फिर जाते थे।
हम्म।
फिर वो बहन भी कभी हमारे पास आती थी तो ज्ञान सुनाती थी, तो अच्छा लगता था कि ये तो हर मनुष्य के लिए ज़रूरी है, ये कोई बुक्स में नहीं होता है जो सीखना होता है, टीवी में भी नहीं देखने को, टीवी में तो क्या क्या दिखाते हैं।
हम्म। हम्म। सीखने पड़ता है। हम्म। हम्म।
तो इस रीति से फिर हमको इंटरेस्ट लगे लगने लगा।
तो आपको फिर समर्पित होने की इस ईश्वरीय इस संस्था में समर्पित होने की प्रेरणा कैसे मिली?
एक्चुअली वो भी बहुत सालों के बाद, क्योंकि उसके पहले तो जैसे जो निमित्त थे वो हर गुरुवार को सेंटर पर जाते थे
हम्म। हम्म। हाँ।
नॉर्थ लंदन में।
हम्म।
हम वेस्ट लंदन में रहते थे, वो नॉर्थ लंदन में था।
हम्म।
जो मेन सेंटर, मुख्य सेंटर जहाँ Dadi Janki, सुदेश बहन, जयंती बहन रहते थे, तो वही तीन तीनों वरिष्ठ उस समय
अच्छा। तो Dadi Janki के साथ आपकी मुलाकात तब समर्पित होने से पहले हुई या बाद में?
समर्पित होने के पहले, क्योंकि हम हर गुरुवार को जाते थे और जाते थे तो मेरी पहली मुलाकात एक गुरुवार को ही।
समर्पित होने के पहले। हम्म। हम्म।
हम जाते थे तो सुदेश बहन जैसे शाम के समय था, पहले योग करते थे आधा घंटा, फिर उसके बाद सुदेश बहन क्लास कराती थी।
हाँ। अच्छा।
तो सुदेश बहन, कभी जयंती बहन, कभी दादी, तो वो लोग सुनाते थे तो हमको बहुत ही अच्छा लगता था ज्ञान।
हम्म। हम्म।
शुरू से मेरे को ज्ञान बहुत अच्छा लगता था, जो टीचिंग्स थी, जो वैल्यूज़ के ऊपर, ह्यूमन वैल्यूज़, मॉरल वैल्यूज़, जो भी सिखाते थे, आ, तो बहुत अच्छा लगता था।
हाँ। हम्म। हम्म।
तो मेरी पहली मुलाकात एक गुरुवार को हमको बोला गया कि आप चलो जहाँ हमारा मेन सेंटर है, आप आके तो हम गए उन्हों के साथ।
हम्म। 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 हम्म।
फिर वहाँ उसने बोला क्लास क्लास है तो क्लास सुनेंगे, फिर आप दादी को भी मिलना, दादी कौन है, दादी क्या है।
जी।
हम तो दादी कहते हैं तो जैसे ग्रैंड मदर वहाँ की है।
हम्म। जी, जी।
तो उस रीति से हमने आए सेंटर पर, आ, पहले ऊपर गए, छोटा सा ही फ्लैट था दादी जहाँ रहती थी, बहुत ही छोटा, टेनिसन रोड जिसको ओम निवास भी कहते हैं।
हम्म। हम्म, हम्म, हम्म। हम्म। ओके। हम्म।
तो ऊपर क्लास चलता था। फिर क्लास के बाद हम जब नीचे आए तो एक काफ़ी एल्डरली पर्सन वहाँ किचन में हलवा गरम कर रही थी।
हम्म। अच्छा।
हाँ, हलवा गरम कर रही थी और छोटी-छोटी प्लेट में हलवा डाल के हम सभी को एक-एक दिया।
हम्म। हम्म। अच्छा।
तब वो जो निमित्त बने थे उनने परिचय दिया कि ये जसमाता की बेटी है।
हाँ, हाँ। अच्छा।
हाँ, तो वहाँ आती है। तो इस रीति से हम लोगों का परिचय हुआ।
दादी के साथ।
तो हमने दादी को देखा तो क्यूट लगी, बहुत क्यूट थी।
हाँ। जी।
तो फिर हम कुछ नहीं, ऐसे ही फिर हम आ गए।
हम्म।
फिर तो हम हर गुरुवार को जाते थे।
हम्म।
फिर आ,
आपने दादी के साथ मतलब अ, अ, सेवाओं में रहना कब से शुरू किया? सेंटर पे रहना कब से शुरू किया?
हाँ, फिर वो हमको जैसे हम गुरुवार को जाते थे तो हमको पहचानने लगे, क्योंकि हम हर गुरुवार में क्लास में आते थे।
हाँ। हम्म। हम्म।
तो कुमारियाँ थी, तो फिर दादी ने ही कहा, और भी अनेक कुमारियाँ थी हमारी एज की, तो दादी ने कहा कि ऐसे करो कि आप जो कुमारियाँ हैं वीकेंड्स को यहाँ आके रहो, आप शुक्रवार को आना, फ्राइडे इवनिंग को, और फिर संडे को अपनी माँ बाप आपकी माँ के साथ चले जाना।
हम्म। ओ, अच्छा। हम्म।
तो हमको वो आइडिया अच्छी लगी।
हम्म। हाँ।
तो फिर हम बहुत जैसे फ्राइडेज़ को इंतज़ार करते थे कि मिलने के, तो हम हर फ्राइडेज़ को टेनिसन रोड में जाते थे, अपने छोटी सी बैग लेके दो रात रहने के कपड़े लेके जाते थे।
हम्म। हम्म।
तो हम जब जाते थे तो दादी खास हम कुमारियों के साथ स्पेशल बैठती थी।
स्पेशल टाइम बैठते।
हाँ, जैसे वो सुनाती थी कि
हम्म।
इस रीति से साकार बाबा के समय बहनें बैठती थी, साकार बाबा कैसे पालना करता था कि जैसे दादियों का ग्रुप बनता था अलग अलग ग्रुप्स में, जैसे डिवाइन ग्रुप, मनोहर ग्रुप, इस रीति से ग्रुप्स बनता था।
हम्म। अच्छा। ओके।
तो इस रीति से उन्हों की पालना होती थी। तो मेरी भी इच्छा है कि जो हमको पालना मिली है आप सभी को मिले। तो उस रीति से ज्ञान काफ़ी जैसे अंदर गहराई से बैठता गया, बैठता गया।
और लेकिन कोई बार ऐसे संकल्प नहीं था जब हम जाते थे कि हम आ, मेरी तो कभी इच्छा नहीं उत्पन्न हुई कि मैं सेंटर पे रहना शुरू हो हो या मैं कभी सरेंडर हो, मेरी कभी भी इस इच्छा नहीं थी।
मतलब नेचुरल होता चला गया ये।
हाँ, और आई थिंक दादी बहुत फार साइटेड थी।
हाँ।
हाँ, दादी बहुत फार साइटेड, दूरादेशी बुद्धि थी उसको।
हम्म। हम्म।
तो हाँ, तो हम आते थे, रहते थे, चले जाते थे, ऐसे कई समय बीत गया।
वो समझ गई। हम्म। हम्म। हम्म।
फिर आम, एक समय आया 1986 में, जब पहली बार जैसे ब्रह्मा कुमारी कुछ प्रोजेक्ट उठाया और वो प्रोजेक्ट था मिलियन मिनट्स ऑफ पीस।
हम्म। हाँ। हाँ। हम्म, हम्म, हम्म।
तो उस समय अगेन बहुत बड़ा, जी जी जी, बहुत बड़ा प्रोजेक्ट था।
काफी बड़ा प्रोजेक्ट था जो पूरे ही विश्व में चलाया गया था। जी, हाँ।
तो हम तो घरों में रहते थे, लेकिन एक एक दिन जयंती बहन का ही फ़ोन आया।
हम्म। जी। जी।
उसने उसको पता चला कि मेरे को टाइपिंग वगैरह ऑफिस का काम आता है, तो उसने फ़ोन किया मेरे को कि आप आ सकती हो यहाँ ऑफिस में, एक सप्ताह ही के लिए ही आप आओ, बहुत ज़रूरी है, तो आप आओ यहाँ ऑफिस में, बहुत मदद की ज़रूरत है।
अच्छा। हम्म। हम्म, हम्म, हम्म।
तो उस समय जो स्थान जहाँ ऑफिस थी वो बहुत छोटा था, टेनिसन रोड बहुत छोटा था।
जी।
किया।
तो दादी जी के साथ रहना है और दादी जी की मुझे हेल्प करनी है, तो ये प्रेरणा आपको खुद से मिली? दादी जी ने कहा आपको कि आप मेरा सहयोग करो, या किसी ने आपको दादी जी की हेल्प करने के लिए रिस्पॉन्सिबिलिटी दी?
हाँ।
तो ये कैसे हुआ?
पहले तो हमने यहाँ ही ऑफिस ड्यूटीज़ जो थी, जहाँ जिस रीति से उनको ज़रूरत थी वहाँ काफ़ी मदद मिली।
हाँ। हम्म।
फिर हम जब बताते थे कि अभी हम हमारा समय पूरा हुआ, हम वापस जैसे घर जाऊँ, तो हमको बोला थोड़ा और सेवा की ज़रूरत है।
हम्म। हाँ।
तो इसी रीति से हमको जैसे मोटिवेट किया कि नहीं आप रहो यहाँ, जो थोड़ा ज़रूरत है।
हम्म। हम्म।
तो फिर हाँ, वो एक सप्ताह आज दिन तक वो सप्ताह चलता ही आ रहा है।
हाँ।
तो हम फिर तो टेनिसन रोड में ही रहते थे।
हम्म। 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 तो परिवार की तरफ से भी आपको फिर छुट्टी मिली?
फिर फिर वो लोग कुछ बोल नहीं पाए। आ, हमने बोला हमको यहाँ अच्छा लगता है।
अच्छा। हम्म। हम्म, हम्म।
तो फिर हम जाया भी करते थे विजिटिंग के लिए, लेकिन हम टेनिसन रोड पर रहते थे।
हाँ।
फिर एक दो साल के बाद दादी ने कहा हमको कि आप बाबा भवन में ही रहने आओ।
हम्म।
वहाँ ही सर
तो दादी जी की मेन कैसे प्लानिंग रहती थी? जैसे सेवाएं लंदन में बहुत बड़ी और लंदन एक वर्ल्ड का हेडक्वार्टर बन गया, जो जितनी भी फॉरेन की जो सेवाएं हैं इस संस्था की, तो वो उसका हेडक्वार्टर लंदन बन गया।
जी। जी।
तो ऐसी दादी ने कौन सी सेवाओं की प्लानिंग शुरू से की? तो
पहले तो जैसे जैसे पर, परिवार की वृद्धि होने लगी तो स्थान बहुत छोटे होने लगा।
हम्म। हम्म।
स्थान छोटे होने लगा तो फिर इंग्लिश क्लास नीचे टेनिसन रोड में, हिंदी ऊपर, इस रीति से रोटेट होने लगा।
हम्म। हम्म। हम्म।
फिर उन्होंने देखा कि परिवार तो और बड़ा होता जा रहे हैं, तो फिर हमको स्कूल हॉल है, कम्युनिटी हॉल है, तो दादी ने इस रीति से बहुत ब्रॉड माइंडेड से आ, ऐसे सोचा कि अभी हम सेंटर पर नहीं लेकिन बाहर जैसे मुरली क्लास इस रीति से चालू करनी पड़ेंगी।
हम्म। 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 हम्म।
तो जब संडेज था तो बड़ी बड़ी आ, आ, बड़ी स्कूल जैसे कम्युनिटी स्कूल, उसमें बड़ा हॉल लेके वहाँ सब इकट्ठे होते थे।
हम्म। हम्म।
टेनिसन रोड पे सारा आ, जैसे कि भोग बनता था, बड़े बड़े पतीले होते थे तो वहाँ भोग बनता था।
हम्म। हम्म।
और हम जो कुमारियाँ थी, बहनें थी वहाँ पर, तो हम ही सारा जैसे कि भोग के बड़े बर्तन उठा के फिर हम गाड़ी में रखते थे।
हम्म। हम्म।
इस रीति से तो यहाँ तो सब भाई लोग करते हैं, तो उस रीति उस समय तो हम लोग ही बहनें सब
हाँ। हम्म।
कार्य करते हैं, कारोबार करते थे।
दादी को भी हमने सुना है कि भोजन बनाने का बहुत शौक था और दादी बहुत अच्छा भोजन बनाते थे।
बहुत शौक था। हाँ, जिस समय टेनिसन रोड में जयंती बहन, सुदेश बहन, उस समय तो हम नहीं थे, लेकिन हमको सुनाया करते थे कि दादी कैसे भोजन बना के उन्हों पाँच मिनट में भोजन बना के उन्हों खिलाया करती थी।
हम्म। हम्म। हाँ। हम्म। हाँ। अच्छा।
तो लेकिन भोग के जब हम गुरुवार को आए तो देखा आ, कि किस रीति से वो खुद इन खुद इतने बड़े होते, गरम करना, हलवा डिश में देना, हम लोगों को खिलाना।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो शुरू से हमने इस रीति से दादी को देखा कि खिलाने में बहुत ही उसको बड़ी दिल थी, हाँ, सुख मिलता है।
हम्म। सुख मिलता था दादी को।
तो जैसे हमने देखा कि दादी बहुत अथक सेवाधारी थे और शुरू में हमने सुना है कि दादी नर्स भी रहे और लोगों की सेवा करने की दादी के अंदर बहुत भासना होती थी, अंदर में ऐसी प्रेरणाएं दादी को मिलती थी कि बाबा ने मुझे निमित्त बनाया है कि मुझे सबकी सेवा करनी है। तो ऐसी अथक सेवाएं कर रहे, कर रहे थे दादी एक तरफ, और दूसरी तरफ हमने सुना है कि दादी की तबीयत भी ठीक नहीं रहती थी। तो ऐसे में दादी अपने आप को कैसे चलाते थे, उनकी मतलब स-, मानसिक स्थिति क्या रहती थी?
जैसे हमने सबने दादी की यज्ञ की कहानियाँ सुनी है कि कैसे वो नर्स बन के रही रही।
हाँ। हाँ।
कोई <clears throat> ऐसे कोई क्वालिफिकेशन नहीं था, लेकिन उस इन दिनों में तो हर एक को जैसे ड्यूटी मिली जाती है, तो ऐसी रीति से दादी को निमित्त बनाया था सबकी देखभाल करने के लिए।
हाँ। हम्म। हाँ। हम्म। हम्म। हम्म।
तो दादी काफ़ी केयरिंग नेचर थी, तो उसने अलग-अलग तरीके यूज़ किया आ, सभी को ठीक करने में।
हम्म।
तो हमेशा रहता था कि डॉक्टर की ज़रूरत नहीं पड़े।
अच्छा।
जैसे किसी को सिर में दर्द था तो जैसे कोला कोला वाटर सिर पर डालते थे, तो आज दिन तक दादी आ, हमेशा जब कंघी करती है, जब दा, हम दादी का चोटी बनाते हैं, तो आज दिन तक वो कोला वाटर की सिस्टम दादी ने चालू रखी कि जब भी कंघी करना, चोटी बनाना, कोला वाटर पहले, ताकि सिर ठंडा रहे।
ओ। हम्म। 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 अच्छा।
जी।
अच्छा।
तो शुरू से इस रीति से किसी को बुखार होता था तो ठंडा सा नैपकिन ऐसे डालना, बहुत हमको सुनाया करती थी इस रीति से।
हम्म। हम्म।
और दादी बताती भी थी कि कई लोग, कई बहनों ने यहाँ अब यहाँ शरीर छोड़ा, तो बाबा कंध, हाँ जी।
हम्म। मतलब दादी के कंधे पे श-, शरीर छोड़ा। हम्म।
तो बाबा ने भी देखा कि किस रीति से ये सभी का के बहुत भावना थी।
दादी के अंदर सेवा की बहुत भावना है। हाँ।
लेकिन जब उसको नर्स की सेवा छुड़ाई गई, दूसरी और सेवा जब दी, तो फिर जो पेशेंट्स थे दादी को बहुत दादी को बहुत याद करते थे।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो मम्मा भी उनको बोलती थी, बाबा भी बोलते थे कि इस रीति से उन्हों की भी बुद्धि दादी की तरफ खींचती थी।
हाँ।
तो वो वो जैसे कनेक्शन टूटे तो वो लोग भूल जाए, क्योंकि वो दूसरी बहन आके सेवा करती थी, फिर भी वो दादी को काफ़ी याद करते थे।
हम्म। याद करते थे।
जी।
तो दादी फिर, अ, जैसे, अ, एक बात और कहती थी कि एक नामी बनो, एक और इकोनॉमी से चलो, तो वो कैसे, अ, लंदन में रह कर के दादी ने सार्थक करके बताया?
हम्म। हम्म।
प्रैक्टिकली, क्योंकि दादी सारी उम्र जब यज्ञ में भी थी तब भी कोई पैसा नहीं था।
हम्म। हम्म।
तो जब सेवा पर बाबा ने उन्हों को भेजा तो हमेशा यही रहता था कि जो भी आ, कितना भी आना मिले तो उसमें से हम यज्ञ को भेजे।
हम्म। आ रहा है जो भी। हम्म। हम्म।
खुद भी अपना आ, खाने पीने का ध्यान नहीं रहता था, एक केला खा के भी दिन गुजारती थी।
हम्म।
तो संस्कार तो शुरू से था।
हम्म।
आ, इस रीति से लंदन में भी काफ़ी सभी को भी सिखाया इकोनॉमी एक नामी रहना क्या, क्योंकि आ, आप देखो कि जब ग्लोबल हाउस जब बनाना शुरू कर रहे थे तो सब कहते थे कैसे होगा दादी, इतना बड़ा प्रोजेक्ट आपने उठाया है, जब बैंक में एक पेनी नहीं है तो कैसे ये सब बनेगा।
हम्म। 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 हम्म।
हम सभी के तो वो ही संकल्प रहते था कि हम तो बैंक को देखते थे, लेकिन दादी ने हमेशा बाबा को देखा।
जी, जी। जी।
दादी हमेशा कहती थी wait and see, wait and see, या शांत हो जाती थी।
hmm.
तो उसकी शांति से आ, शांति में रह के वो सब अपना कारोबार करती थी।
हम्म।
बहुत पावर से शक्ति लेती थी, पावर लेती थी, वाइब्रेशन डालती थी।
हम्म। हम्म। हम्म।
उसका लंदन की सेवा ज़्यादा करके आ, मनसा सेवा आ, बाबा को सामने रख कर इसी रीति से मनसा सेवा।
हम्म। दादी बहुत एक्टिव थे और हमने देखा कि हमेशा कुछ ना कुछ सेवाओं में अपने आप को बिजी रखते थे और बहुत भागा दौड़ी भी।
बहुत एक्टिव थे। हाँ, इंटरेस्ट बहुत लेती थी।
जी।
जैसे कि अगेन मैं सुनाती हूँ, ग्लोबल हाउस जब बन रहा था तो गुरुवार को, हर गुरुवार को साइट पर जाना, जबकि वो टोपी भी पहननी होती है क्योंकि डेंजरस होता था तो भी पहनती थी, लेकिन इंटरेस्ट बहुत लेती थी।
हम्म। हम्म। हाँ। हम्म। हम्म। जी। जी। हम्म।
जो निमित्त बनते थे उनको भी बहुत प्यार देती थी।
हम्म।
उनको टोलियाँ ले जाना, गुरुवार का दिन पर उनको खिलाना, सब कुछ बहुत ध्यान से।
हम्म। हम्म।
तो वो लोग भी बहुत नज़दीक आ गए। जो वर्कर्स थे, जो बाहर वाले थे, कैसे जैसे बहुत नज़दीक आए, उन्हों की भी भावना रहती कि ऑर्डिनरी ये स्थान नहीं है, एक जैसे मंदिर है, एक टेंपल है, एक you know इस रीति से उन्हों की भी भावना रहती।
हम्म। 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 हम्म।
तो she made a point to always go and visit the site जहाँ भी थी।
hmm. हम्म।
आपका बहुत बहुत धन्यवाद हंसा बहन, आपने हमें दादी किस तरीके से सेवाएं करती थी और कैसे दादी का जो लक्ष्य है कि और संस्था और आगे बढ़े और ये जो ईश्वरीय कार्य है ये और सब तक पहुँचे और सब इसमें सबका योगदान इसमें हो। और दादी के साथ आप कैसे जुड़े और दादी के साथ आप कब सेवाओं में आपने शुरुआत की, तो वो भी आज आपके माध्यम से हमने ये सब जाना। तो हमारे दर्शकों को ज़रूर बहुत प्रेरणादायक बातें सुनने का मौका मिला। तो इस सभी वार्तालाप के लिए आपका बहुत बहुत दिल से धन्यवाद। दोस्तों, तो आपने देखा कि कितनी अविश्वसनीय लगती हैं ये बातें, क्योंकि दादी जी एक ऐसी महान महिला थी जिसकी कल्पना करना भी आज के समय में संभव नहीं है। अपनी उपस्थिति मात्र से जो सभी के अंदर जान भर दे, ऐसी रूहानियत की देवी Dadi Janki जी के बारे में और विस्तार से जानेंगे हम हंसा बहन से। आज के लिए बस इतना ही, आज्ञा लेते हैं। ओम शांति, नमस्कार।